नाउ आज हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, DFA, deterministic finite automata. तो डिटर्मिनिस्टिक finite automata के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं, लेकिन आज हम कुछ उसके पहले बेसिक थ्योरी पढ़ेंगे जो आगे हमें क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत मदद करेगा। एक बात ध्यान रखिएगा, इसके पहले जो मैंने आपको, अ, DFA बताया है या DFA का मिनिमाइजेशन बताया है, वो तो सिर्फ एक प्रोसेस बताया था क्योंकि मिनिमल DFA की, अ, ड्रॉ करने के लिए, लेकिन, अ, DFA के बारे में अभी थ्योरी नहीं हुई है। मिनिमल DFA के बारे में या DFA के बारे में हमने थ्योरी डिस्कस नहीं की है। इस वीडियो में हम DFA की थ्योरी डिस्कस करेंगे, बिल्कुल पॉइंट बाय पॉइंट, जो हमारे लिए आगे क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त मदद करे। एक बात और ध्यान रखिए, कुछ प-, पहले भी हमने बात किया था, अ, productive state non productive state के बारे में, तो उनके बारे में भी अपन बात करेंगे अभी। अब जो, अ, पहले से थ्योरी थी वो थोड़ी सी डिटेल थ्योरी होगी यहाँ पे DFA की। नाउ सबसे पहले डेफिनेशन देखेंगे DFA की। The mathematical representation of regular language is called as finite automata, और the mathematical system that process the string is called as finite automata. In general finite automata अगर वर्ड कहीं लिखा है तो उसको DFA ही बोलते हैं, डिटर्मिनिस्टिक finite automata ही बोलते हैं। ओके, now इसके बाद फिर से एक और है, और और करके ये लिखना है आपको, FA is a five tuple, और करके मतलब इसमें तीन डिफिनीशन है। FA is a five tuple, M equals to Q comma sigma comma delta comma Q zero comma F, where Q equals to set of all state, same फंडा जैसे आपका NFA में था। Now sigma equals to input alphabet, same NFA जैसा ही। नाउ ये चेंज है आपका मेनली, ये वाला पार्ट आपका चेंज है। Delta, delta is a transition function. यहां पे जो मैपिंग है Q multiply by sigma tends to Q है। आपने NFA में देखा था 2 की पावर Q में मैपिंग हो रही थी, इस बार 2 की पावर Q में मैपिंग नहीं होगी। कितने में मैपिंग होगी आपकी? Q। मतलब आप कहने का मतलब ये है कि Q आपका हो गया set of all states and multiply by input symbol. जब आप करेंगे तो ये कहाँ जाएगा? ये सिर्फ सेट एक स्टेट पे ही जाएगा। यहाँ 2 की पावर क्यू क्यों नहीं लिखे हैं? क्योंकि DFA में अभी हम नोट लिखेंगे, क्योंकि DFA में हर इनपुट सिंबल, जो भी इनपुट सिंबल है, हर स्टेट से जो भी स्टेट आप लेंगे उससे उसका एक ही, एक ही ट्रांजिशन होगा, मल्टीपल ट्रांजिशन not allowed. यही वजह है कि इस बार इसमें 2 की पावर क्यू नहीं है। मतलब ऐसा नहीं कि, ए, क्यू जीरो मान लीजिए स्टेट है, उसमें ए आने पे आप क्यू जीरो में भी रह रहे हो, क्यू वन में भी जा रहे हो, क्यू टू में भी जा रहे हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ जो भी इनपुट सिंबल दोगे, जैसे क्यू जीरो में ए आने पे, तो या तो क्यू जीरो में जाओगे या तो किसी एक स्टेट में जाओगे। ऐसा नहीं रहेगा कि मल्टीपल पाथ हो रहे हैं।
एक इनपुट स्ट्रिंग का एक स्टेट से एक ही ट्रांजिशन होगा। अगर आपके पास दो स्टेट हैं Q0 Q1 और आपके पास दो इनपुट सिंबल हैं 0 और 1, तो टोटल ट्रांजिशन आपके पास 4 होंगे। कैसे होंगे? Q0 से 0 का ट्रांजिशन होगा, Q0 से 1 का ट्रांजिशन होगा, Q1 से 0 का होगा, Q1 से 1 का होगा। ये बात ध्यान रखिएगा कि यहां जितने इनपुट सिंबल होते हैं और जितनी स्टेट आप लेते हैं उनसे सबका ट्रांजिशन होना चाहिए। अगर किसी का ट्रांजिशन नहीं आ पा रहा, उस लैंग्वेज के पार्ट में नहीं बन पा रहा, तब आपको डमी स्टेट इंट्रोड्यूस करनी पड़ेगी। और डमी स्टेट भी अपने आप में क्या होनी चाहिए, कंप्लीट होना चाहिए, मतलब उस पर भी 0 1 का ट्रांजिशन होना ही चाहिए। अगर आपके पास इनपुट सिंबल 3 हो गए और आपके पास नंबर ऑफ स्टेट अभी भी 2 हैं, तो टोटल नंबर ऑफ ट्रांजिशन कितने हो जाएंगे, 6 हो जाएंगे। ये हम अभी ये पॉइंट हम नोट में लिखेंगे, नोट में डिस्कस करेंगे। ओके, नाउ तो यहां पे क्या चेंज हो गया आपका, ट्रांजिशन फंक्शन चेंज हो गया। Q0 initial state same as NFA, F equals to set of all final state, ये भी वैसे ही है, बस अंतर कितना आया है उस डिफिनीशन इस डिफिनीशन में, ये एनएफए में 2 की पावर क्यू था क्योंकि वहां पे एक स्टेट से एक इनपुट कितनी भी स्टेट में मूव कर सकता था, यही वजह था कि वहां पे नॉन डिटर्मिनिज्म था कि अपन एक इनपुट दिए तो दो से एक से ज्यादा रास्ते दिख रहे थे, इसी वजह से तो उसको एनएफए बोले हैं, इसी वजह से तो उसको नॉन डिटर्मिनिस्टिक बोलते हैं। गॉट it? Now अब हम जो बात करने जा रहे हैं इसके बाद, ये तो आपकी डिफिनीशन हुई, इसके बाद हम बात करेंगे आपके नोट की। इसमें करीब 9 पॉइंट होंगे नोट के, तो सारी थ्योरी जितनी भी डीएफए में हम थ्योरी यूज करते हैं सारी थ्योरी इसमें डिस्कस करेंगे। Now first theory, note का नोट, यही नोट है आपकी, नोट का पहला पॉइंट देखेंगे। In general FA is DFA. Second point, every FA is only one initial state, मतलब जितने भी DFA DFA, in general FA को डीएफए बोलते हैं, ध्यान रखिए, कभी भी एफए वर्ड आए तो उसको डीएफए मानिएगा, deterministic finite automata. Every finite automata is only one initial state. Now third point, FA can be construct without or with final state, that is the number of final state in FA is 0, 1 or more. अब प्रश्न ये उठता है, पहले भी अपन इसके बारे में बात कर चुके हैं, with or without final state. तो अगर मैं बात करूं जो आप लोग अभी मिनिमल डीएफए या जो भी आप अभी पढ़ रहे हो, इसमें फाइनल स्टेट तो आपकी होगी अगर आपको लैंग्वेज एक्सेप्ट करानी है, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसा डीएफए भी होता है जिसमें फाइनल स्टेट का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता, और वो हम लोग पढ़ेंगे मिले मुरे मशीन में। मिले मुरे मशीन में फाइनल स्टेट का कॉन्सेप्ट नहीं होता है, वहां सिर्फ आप कंप्यूट करते हैं। क्या करते हैं? कंप्यूट करते हैं। नाउ Fourth point, DFA is a complete system. ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। DFA is a complete system that can respond both for valid और इनवैलिड इनपुट। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं बार बार बोलता आ रहा हूं पहले से। DFA is a complete system that can respond both for valid और invalid input, that is DFA can respond for each and every string of sigma star. इसका मतलब ये हुआ कि जो सिग्मा स्टार का मतलब ये हुआ कि sigma star is a universal language. क्या है ये? Universal language. अगर आपने इनपुट अल्फाबेट जीरो कॉमा वन लिया है तो जीरो और वन से बनने वाली सारी स्ट्रिंग आ जाएंगी आपकी, इंक्लूडिंग एप्सिलॉन। हो सकता है आपका जो लैंग्वेज है वो लैंग्वेज इसका सबसेट हो सकती है, जो भी लैंग्वेज एल है, तो उस लैंग्वेज को तो एक्सेप्ट करेगा ही करेगी। उस लैंग्वेज जो आप लैंग्वेज दे रहे हैं उसके लिए तो आप डीएफए बनाएंगे ही बनाएंगे, उसके अलावा भी आपको बनाना पड़ेगा। मतलब कहने का ये हुआ कि ये जो डीएफए है वो कंप्लीट सिस्टम है, यहां वैलिड इनपुट के साथ साथ इनवैलिड इनपुट को भी टेक केयर किया जाता है। Okay, now next point, next point के बारे में, सिक्स पॉइंट के बारे में बात करेंगे। Number of transition function define at state. ध्यान रखिएगा, number of transition function define at state equal to number of input symbol. जितने भी इनपुट सिंबल होंगे उतने उस स्टेट के ऊपर ट्रांजिशन फंक्शन डिफाइन किए जाएंगे। इसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। Now seventh point, total number of transition define in DFA. Okay, now इसको भी आपको याद रखना है। Total number of transition define in DFA equal to mod sigma. Mod sigma, mod sigma का मतलब नंबर ऑफ इनपुट, जितने भी, इसे आपने लिखा sigma equals to zero comma one comma two, इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास कितने इनपुट हो गए, थ्री इनपुट हो गए। मल्टीप्लाई कराइए मॉड क्यू, मॉड क्यू मतलब टोटल नंबर ऑफ स्टेट। जिसे मान लीजिए मेरे पास जो क्यू इक्वल्स टू है वो Q zero comma Q one comma Q two है, ठीक। कितनी स्टेट है इसके अंदर, तीन। तो अगर मैं बात करूं इस मॉड सिग्मा टोटल कितना आएगा, थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री, टोटल कितना आएगा, नाइन। इसका मतलब ये हुआ टोटल नंबर ऑफ ट्रांजिशन कितने होंगे, टोटल नंबर ऑफ ट्रांजिशन नाइन होंगे। अब कोई जरूरी नहीं है कि नाइन के नाइन वैलिड इनपुट के लिए हों, हो सकता है एक आध दो इसके इनवैलिड इनपुट के लिए हों, क्योंकि ये कंप्लीट सिस्टम होता है। ओके, नाउ नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करेंगे। DFA moves to exactly one state after taking the input symbol from sigma. मैंने पहले ही बताया था ये डिटर्मिनिस्टिक finite automata है, यहाँ नॉन डिटर्मिनिज्म बिल्कुल नहीं होता है। अगर आप एक इनपुट देंगे तो एग्जैक्टली एक स्टेट में ही मूव करेगा, एक से ज़्यादा स्टेट पे नहीं जाएगा। अगर आपका जा रहा है तो आपने डीएफए ड्रॉ नहीं किया है, एनएफए ड्रॉ किया है। Now last point, in DFA every string has only one transition path.
That is DFA every string can process only one way, मतलब सिर्फ और सिर्फ आप एक ही रास्ते से उस स्ट्रिंग को प्रोसेस कर सकते हैं। इसी वजह से इसको डिटर्मिनिस्टिक finite automata कहा जाता है, ठीक, क्योंकि यहाँ पाथ पहले से डिटरमाइन होता है कि जाना है, अगर आपकी वैलिड स्ट्रिंग है तो आप उसी पाथ को फॉलो करते हुए जाएंगे। नाउ ये तो नोट के पॉइंट थे आपके, जितने भी डीएफए में टर्म्स यूज होंगे वो सारे यहाँ पे नोट के पॉइंट में डिस्कस कर लिए गए हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे इंस्टेंटेनियस डिस्क्रिप्शन। नेक्स्ट डिफिनीशन आपकी है, थोड़ा सा ये टर्म्स कई बार यूज करते हैं तो इसको अपन भी पढ़ लेते हैं कि इंस्टेंटेनियस डिस्क्रिप्शन का मतलब क्या होता है। फिर मैं एक एग्जांपल के माध्यम से आपको आईडी लिख के दिखाऊंगा तो आपको थोड़ा क्लियर भी हो जाएगा कि आईडी होता क्या है। आईडी एक्चुअल में, ए, हम जब प्रोग्रामिंग करते हैं ना तो उसमें हम आईडी ही लिखते हैं, इंस्टेंटेनियस डिस्क्रिप्शन ही लिखते हैं, ठीक है। वो हम गोल गोल गुंडू नहीं बनाते हैं कि हम गुंडू बनाते हुए चले जाते हैं और उसके ऊपर स्टेट दे रहे होते हैं, नहीं, हम वहां पे आईडी ही प्रोवाइड करते हैं, ठीक। तो कैसे आईडी प्रोवाइड करते हैं, कैसे इसका मूवमेंट करते हैं, वो अपन देखेंगे। Now ID, सबसे पहले इंस्टेंटेनियस डिस्क्रिप्शन की डिफिनीशन देखेंगे। डिफिनीशन है ID describe the movement of FA, movement of FA, the movement of FA depend on two entities, मतलब मु-, कित-, कितने पे डिपेंड करता है, दो पे। फर्स्ट है आपका करंट स्टेट, फर्स्ट है आपका करंट स्टेट और सेकंड है करंट इनपुट सिंबल। पहला क्या है, करंट स्टेट, और दूसरा है करंट इनपुट सिंबल। इसका मतलब ये हुआ, मान लीजिए आप ट्रांजिशन चेक करें तो कोई स्टेट क्यू आई हो सकती है, उस पे ए आने पे कहाँ जा सकते हैं, कोई क्यू जे स्टेट पे जा सकते हैं। ये आपकी आईडी होती है, ये इसको बोलते हैं इंस्टेंटेनियस डिस्क्रिप्शन, मतलब उसमें एफए का मूवमेंट बताया जाता है। Got it? वो तो आप जो गोल गोल बनाते हो वो आप अपने अंडरस्टैंडिंग के लिए बनाते हो, ठीक, लेकिन अगर कल के दिन आप प्रोग्रामिंग करने जाएंगे तो आपको आईडी ही लिखनी पड़ती है, इंस्टेंटेनियस डिस्क्रिप्शन ही लिखना पड़ता है अपने प्रोग्राम में। ओके, now next heading है आपकी, इसके बाद मैं आईडी लिखना भी आपको आगे बताऊंगा कि कैसे अपन आईडी लेंगे एक एग्जांपल के माध्यम से। नेक्स्ट है आपका representation of FA. Representation of FA देखेंगे। FA can represented in two ways, पहले भी हम बात कर चुके हैं एफए के रिप्रेजेंटेशन के बारे में, या एनएफए को भी मैंने रिप्रेजेंट करके दिखाया था, तो वही सेम फंडा, FA can represented in two ways. पहला है ट्रांजिशन टेबल और दूसरा है ट्रांजिशन डायग्राम, ठीक है। अगर आपने ट्रांजिशन डायग्राम बना लिया है तो टेबल, और टेबल बना लिया तो डायग्राम एक ही चीज है, ठीक। बट इनको दो तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कैसे? पहला ट्रांजिशन टेबल और दूसरा ट्रांजिशन डायग्राम। एक एग्जांपल देखते हैं और इसी में हम दोनों करके देख लेते हैं, तो एक बार और आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी कि कैसे ट्रांजिशन डायग्राम से टेबल बनाना है और टेबल से डायग्राम बनाना है, क्योंकि हम पहले भी प्रैक्टिस कर चुके हैं। अभी आप लोग मिनिमल डीएफए बनाना सीख गए हो, हम अभी डीएफए टच किए बगैर हम मिनिमल डीएफए बनाना सीख चुके हैं, ये हम पहले भी देख चुके हैं, ठीक। Now Q zero Q zero में ए आने पे आप क्यू जीरो में हो और बी आने पे, मैंने यहाँ पे दो इनपुट सिंबल लिए हैं, बी आने पे आप क्यू वन में मूव किए हो। ओके, नाउ ये फाइनल स्टेट आपकी हो गई क्यू वन, और इस पे ए आने पे आप क्यू वन पे हैं और बी आने पे वापस से क्यू जीरो पे हैं। This is a transition diagram, got it. Now अगर मैं ट्रांजिशन टेबल की बात करूं तो delta A comma B, A और बी आपका इनपुट सिंबल है इधर, ये ट्रांजिशन फंक्शन, यहाँ स्टेट कितनी है क्यू जीरो और क्यू वन, क्यू वन आपकी फाइनल स्टेट है, तो गोला बनाइए, गुंडू बनाइए। Okay, now Q zero, Q zero में ए आने पर, क्यू जीरो में ए आने पर क्यू जीरो, क्यू जीरो में बी आने पर क्यू वन, क्यू वन में ए आने पर Q one and Q one में बी आने पे Q zero. This is a transition table, this is a transition diagram. Now ID लिखते हैं, अब मूवमेंट बताता हूं आईडी कैसे लिखेंगे, इस पूरी मशीन का आईडी इंस्टेंटेनियस डिस्क्रिप्शन कैसे लिखेंगे वो चेक करते हैं। तो देखिए सबसे पहले डेल्टा क्यू जीरो में ए आने पर, क्यू जीरो में ए आने पे आप कहाँ जा रहे हैं, क्यू जीरो में, ये आपकी पहली आईडी हो गई। सेकेंड आईडी डेल्टा क्यू जीरो में बी आने पे कहाँ जा रहे हैं, क्यू वन में। तीसरी आईडी है क्यू वन में ए आने पर कहाँ जा रहे हैं, क्यू वन में। Next ID, last ID Q one में बी आने पर कहाँ जाएंगे, क्यू जीरो में। तो कहने का मतलब ये हुआ कि सर जी टोटल इंस्टेंटेनियस डिस्क्रिप्शन कितने होंगे, तो ये सेम फंडा उसी के ऊपर डिपेंड करता है, total number of transition define in DFA के ऊपर, कि टोटल नंबर ऑफ ट्रांजिशन कितने आपने डिफाइन किए हैं। अगर आपने टोटल नंबर ऑफ, जैसे यहां पे देखिए दो इनपुट सिंबल है और दो स्टेट है, तो टोटल कितने आ रहे हैं, फोर, तो आपके आईडी भी फोर आएंगे, ध्यान रखिएगा। अगर आपके पास फाइव स्टेट हैं और टू, टू इनपुट सिंबल हैं तो टेन आईडी आएंगी। कितनी आईडी आएंगी, ten. Okay, now next topic है block diagram of FA. Block diagram of FA मैं इसको पहले आपको समझा देता हूं, इसके बाद इसमें आपकी थ्योरी आएगी और इसमें कुछ नोट्स के पॉइंट रहेंगे जिसको आपको पढ़ते हुए लिख लेना है। मैं इसमें पूरा सब कुछ समझा दे रहा हूँ, उसके बाद सिर्फ आपको राइट डाउन करना है, कुछ पॉइंट हैं, थोड़े से थ्योरी जानना इसमें ज़रूरी है। Now block diagram of FA में तीन पार्ट आपके होते हैं। पहला पार्ट होता है इनपुट टेप, दूसरा होता है टेप हेडर और तीसरा होता है एफसीयू, फाइनाइट कंट्रोल यूनिट बोलते हैं। मैंने एग्जांपल के तौर पे एक यहाँ स्ट्रिंग ली है A B A B A B करके, ये फाइनाइट स्ट्रिंग यहाँ पे ली है, ठीक। तो इसका मूवमेंट देखिए, एफ ए मूव करेगा, सबसे पहले ए को रीड किया तो क्यू जीरो से अब क्यू वन में आ गया। ध्यान रखिएगा एफ ए एक बार में एक ही स्टेट को, मतलब एक ही स्टेट जहां जिसमें इसी को ध्यान रखता है, ये नहीं जैसे आप क्यू वन में पहुंच गए तो क्यू जीरो को रिमेंबर नहीं रखेगा। इसका मतलब ये हुआ कि एफ ए की जो मेमोरी होती है वो सिर्फ सिंगल सिंबल को प्रोसेस करने के लिए होती है। F A can't remember previous symbol, ठीक है, और इसमें मेमोरी एक्सटेंड भी नहीं कर सकते हैं। F A has a finite amount of memory and it is can't extended, मतलब आप इसको बढ़ा नहीं सकते हैं, ध्यान रखिए, कांट बी एक्सटेंडेड, बिल्कुल भी नहीं बढ़ा सकते हैं। यही वजह है कि एफ ए की कुछ लिमिटेशन होती हैं, एफ ए के ड्रॉबैक होते हैं, जिसमें से सबसे पहला ड्रॉबैक ये है, large amount of information can't be store in F A. आप लार्ज अमाउंट का जो इन्फॉर्मेशन हो इसमें कभी भी आप स्टोर नहीं कर सकते, ये इसका ड्रॉबैक है। मैंने इसके ड्रॉबैक पहले ही आपको बता दिए। नाउ अगर इसमें टेप हेडर है, एक बार में ये टेप हेडर सिंगल, ये जो आपका इनपुट टेप होता है ये डिवाइड होता है सेल में वन बाय वन, इसके अंदर आपकी स्ट्रिंग लिखी होती है और टेप हेडर आपका वन बाय वन इसको रीड करता चला जाता है। अगर वो फाइनल स्टेट पे फाइनली पहुंच गया तो वो एक्सेप्ट कर लेता है, अगर वो फाइनल स्टेट पे नहीं जा पाया तो वो इनवैलिड बोल देगा। Got it? इसी में कुछ पॉइंट होते हैं वन बाय वन करके। पहला आप इनपुट टेप के बारे में देखेंगे थ्योरी में, दूसरा टेप हेडर के बारे में बताया गया है। टेप हेडर की सिंपल फंक्शनलिटी होती है कि वन वे मूव करता है, मतलब ये इधर लेफ्ट से स्टार्ट करेगा तो लेफ्ट टू राइट जाएगा। और दूसरी बात, एक बार में एक ही इनपुट सिंबल को ये स्कैन करता है, ऐसा नहीं है कि हर मतलब एक साथ कई सारे सिंबल ले लेगा। और इसका मूवमेंट ऐसे नहीं कि आप पीछे लाए, इसका वन वे ही ऐसे ही चलता चला जाएगा। तो ये आपको थ्योरी में मिलेगा। नाउ एफसीयू के बारे में बात करें तो एफसीयू कंट्रोल यूनिट है, मतलब इसी के माध्यम से ये सारा मूवमेंट होगा। Okay, got it. Now इसका जो ड्रॉबैक है, मैंने ड्रॉबैक पहले ही डिस्कस कर लिया है। इसके बाद इसमें बात करते हैं, ये तो पूरी थ्योरी आपकी डीएफए की यहाँ पे खत्म हो गई। नाउ इसके बाद बात करते हैं acceptance of FA. Acceptance, acceptance of FA की थ्योरी आपके सामने आ रही है, इसको आपको एक बार बस रीड करना है। बाकी जब हम क्वेश्चन करेंगे तो उसमें तो आपको समझ में आ ही जाएगा कि अगर हमने कोई स्ट्रिंग दी, अगर वो फाइनल स्टेट पे पहुंच गई तो एक्सेप्ट कहलाएगी, अगर वो फाइनल स्टेट पे नहीं एंड हो रही, किसी नॉन फाइनल स्टेट या किसी और स्टेट में एंड हो रही है, तो क्या बोलेंगे उसको कि स्ट्रिंग एक्सेप्ट नहीं हो रही, मतलब इनवैलिड स्ट्रिंग है उसकी, उस लैंग्वेज के लिए या उस मशीन के लिए। Got it? तो एक्सेप्टेंस बाय एफए की यही डिफिनीशन है। नाउ इसके बाद इसमें अपन कुछ नोट पढ़ेंगे और वो नोट बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी, ध्यान रखिएगा। ओके, अब हम रेगुलर लैंग्वेज के फिर से एक बार बात करेंगे और इसमें हम कुछ स्टेट के बारे में बात करेंगे। और ये थ्योरी थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें से कई बार बच्चों को काफ़ी डाउट रहता है, इसलिए देखती देखिए सबसे पहले देखिए रेगुलर लैंग्वेज। रेगुलर लैंग्वेज के लिए हम क्या बनाएंगे, finite automata. Okay, finite automata जो बनेगा उसमें फाइनाइट नंबर ऑफ स्टेट होंगी। कितनी होंगी? फाइनाइट। ऐसा नहीं होगा कि आपने इनफाइनाइट नंबर ऑफ स्टेट, अभी इसे पॉसिबल ही नहीं है। इनफाइनाइट लैंग्वेज हो सकती है, लेकिन जो number of state finite automata में बनेंगी वो क्या होंगी? फाइनाइट होंगी। अब जो फाइनाइट नंबर ऑफ स्टेट होती है वो दो टाइप की होती है। पहली होती है प्रोडक्टिव स्टेट। प्रोडक्टिव स्टेट का मतलब कि उस लैंग्वेज के लिए, जिस लैंग्वेज के लिए आप बना रहे हैं। और एक होती है नॉन प्रोडक्टिव स्टेट, दूसरा पार्ट होता है नॉन प्रोडक्टिव स्टेट। तो नॉन प्रोडक्टिव स्टेट में जो पहली आती है वो है अनरिचुअल स्टेट। कौन सी है? अनरिचुअल स्टेट। और दूसरी है डेड स्टेट।
और तीसरी है इक्वल स्टेट। इनको कई बार शॉर्ट फॉर्म में यूएस मतलब unreachable state, dead state DS और इक्वल स्टेट ईएस भी बोलते हैं, ठीक है। अब इसको हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं, अनरिचुअल स्टेट, डेड स्टेट और इक्वल स्टेट। हम ये देखते हैं कि ये जो नॉन प्रोडक्टिव स्टेट है, इनका अगर रिमूव कर देते हैं, इनको अगर रिमूव कर देते हैं आपके अपने डीएफए से, तो क्या फर्क पड़ता है, क्या फर्क पड़ता है लैंग्वेज में और क्या फर्क पड़ता है स्ट्रक्चर में डीएफए के। स्ट्रक्चर मतलब यहाँ पे कंप्लीट और इनकम्प्लीट सिस्टम के बारे में बात हो रही है। स्ट्रक्चर मींस कंप्लीट और इनकम्प्लीट। तो जो डीएफए के बारे में बात किया गया था, डीएफए क्या है आपका? कंप्लीट सिस्टम है। ओके, तो इन इन स्टेट के बारे में हमें ये पढ़ना है कि ये है क्या और इनको अगर हम रिमूव कर देते हैं तो हमारी लैंग्वेज में क्या फर्क पड़ता है या हमारे स्ट्रक्चर में क्या फर्क पड़ता है। इन दो पॉइंट्स को हमें देखना है। नाउ सबसे पहले डेफिनेशन हमारी है अनरिचुअल स्टेट की। अनरिचुअल स्टेट से स्टार्ट करेंगे। अनरिचुअल स्टेट, तो अनरिचुअल स्टेट की जो आपकी डेफिनेशन है, the state can't be reached from initial state is called unreachable state. पहले ही मैं बता चुका हूं, एक ऐसी स्टेट जिस पे आप इनिशियल स्टेट से पहुंच नहीं सकते हैं, ठीक, उसको अनरिचुअल स्टेट बोलते हैं। फॉर एग्जांपल देखेंगे, ये आपकी इनिशियल स्टेट हो गई बी ए क्यू वन, ठीक, इसके ऊपर ए का लूप है और बी, इसके बाद क्यू टू, इसके ऊपर बी का और ये, ये आपका एग्जाम्पल है, ठीक। ध्यान से देखिए, इनिशियल स्टेट से आप किस स्टेट पे नहीं जा पाएंगे, क्यू टू स्टेट पे नहीं जा पाएंगे। तो क्यू टू स्टेट आपकी क्या हो गई, अनरिचुअल स्टेट हो गई। अब सबसे पहले ये जो आपके सामने डीएफए है, इसकी लैंग्वेज बनाते हैं कि ये लैंग्वेज लेता क्या, तब ना पता चलेगा कि वो लैंग्वेज लेता भी है कि नहीं लेता इसको रिमूव करने के बाद। तो इसकी लैंग्वेज जो डीएफए की है वो देखिए, स्टार्टिंग में बी रहा है और बाद में ये मिनिमम एक ए से तो एंड हो ही रहा है, मिनिमम एक एंड, एक ए से एंड हो ही रहा है, उसके बाद कितने भी ए ले, तो कहने का मतलब ये है कि लास्ट में ए तो आना ही आना है, लास्ट में ए तो आना ही आना है, क्योंकि या तो सिंगल ए लेगा तब भी लास्ट में ए आएगा। मान लीजिए कितने बी हो जाए और ए, तो बी ए भी एक्सेप्ट हो रहा तो ए आ रहा है, बी के बाद ए, तो आप क्या बोल सकते हो इस लैंग्वेज को, क्योंकि यहाँ पे ए और बी से बनने वाली हो सकता है सारी स्ट्रिंग हो ए और बी से बनने वाली, तो ये पूरा किस में जा सकता है आपके एक्स में। तो इसकी लैंग्वेज क्या बनेगी, अगर इसकी मैं लैंग्वेज बताऊं, ये लैंग्वेज है एंड विथ ए की, मतलब ये जो डीएफए बना हुआ है वो एंड विथ ए के लिए बना हुआ है। जो लैंग्वेज का पार्ट क्या है, एंड विथ ए। कैसे निकाला मैंने, मैंने पहले चेक किया कि कितना भी हो जाए ये, और लास्ट में एक सिंगल ए तो आएगा ही आएगा, चाहे आप सिंगल ए लीजिए चाहे इसको राउंड एंड राउंड घुमाइए, ठीक। अब हम देखते हैं अगर हम अपने मशीन से, क्योंकि सिंपल सा फंडा है, इसको रिमूव करते हैं, अगर, अ, इसको डायरेक्ट रिमूव किया जा सकता है, इसके लिए कोई एल्गोरिथम की जरूरत नहीं है। अगर आप इनिशियल स्टेट से किसी स्टेट में नहीं पहुंच पा रहे हैं तो उस स्टेट को तुरंत रिमूव करिए। क्यों रिमूव करिए? क्योंकि इसको रिमूव करने के बाद भी अगर आप बनाते हैं DFA Q zero B A and Q one, ये फाइनल स्टेट ए और नाउ बी, और मैंने इसको रिमूव कर दिया, तब भी अभी भी, अभी भी जो लैंग्वेज का पार्ट है वो एंड विथ ए ही रहेगा, लैंग्वेज में कोई अंतर नहीं आया। और स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो यहाँ स्ट्रक्चर भी सही है। क्यों सही है? हमारे पास दो इनपुट सिंबल हैं ए और बी, हमारे पास दो स्टेट है, तो हमारे पास सभी का ट्रांजिशन है कि नहीं है, किसी का भी ट्रांजिशन इधर उधर नहीं हुआ। इसका मतलब ये हुआ, इस नोट का पॉइंट देखिएगा, नोट, नोट देखेंगे, पहला point, unreachable state can be final और नॉन फाइनल। हो सकता है कि ये फाइनल और नॉन फाइनल हो, अगर ये फाइनल हो भी जाती तो कोई मतलब नहीं, क्योंकि आप वहां तक पहुंच ही नहीं पाएंगे। तो इस पॉइंट का मतलब ये हुआ कि जो आपकी अनरीचेबल स्टेट है वो या तो फाइनल भी हो सकती है या तो नॉन फाइनल हो सकती है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उसको रिमूव करने के बाद उसके लैंग्वेज या स्ट्रक्चर में कोई प्रभाव नहीं है, कोई इफेक्ट नहीं है। Now second point, on the deletion of unreachable state from F A there won't be any change in the structure as well as language of F A. That is, that is, if we remove unreachable state from FA, then resulting system is also complete and accepting the same language as accepted by original one. Got it? तो इस पॉइंट से आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा कि अनरीचेबल स्टेट को रिमूव करने पे किस पे, डीएफए से क्या नहीं, क्या नहीं चेंज होता, ना ही लैंग्वेज चेंज होती, ना ही स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर मतलब यहाँ हमारा कंप्लीट सिस्टम ही रहता है, ये कंप्लीट सिस्टम, कंप्लीट और इनकम्प्लीट, मतलब एक ऐसी स्टेट जिसको हटाने के बाद अगर सिस्टम आपका इनकम्प्लीट हो रहा है तब उसको बोलेंगे कि स्ट्रक्चर हमारा प्रिजर्व नहीं हो पा रहा है। ठीक, नाउ नेक्स्ट डिफिनीशन बात करते हैं। नेक्स्ट डिफिनीशन थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। अनरीचेबल स्टेट तो आपको बहुत जल्दी दिख गई, और क्यों दिख गई? क्योंकि आप इनिशियल स्टेट से अगर किसी स्टेट पे नहीं पहुंच पा रहे हैं तो अनरीचेबल स्टेट है। नाउ नेक्स्ट जो डिफिनीशन है वो डेड स्टेट की है। किसकी है? डेड स्टेट की। तो डेड स्टेट में देखते हैं कि अगर, अ, डीएफए में आपकी डेड स्टेट है तो क्या हो सकता है, या उसको रिमूव करें तो क्या हो सकता है, ये हमें चेक करना है। तो now dead state, dead state की डिफिनीशन देखेंगे। The state from which we can't come back, we can't come back मतलब आप वापस नहीं आ सकते, and goes to itself for every input symbol, और मतलब उस पर अपने इनपुट सिंबल पे जो भी इनपुट सिंबल हो उस पर होने चाहिए। Now goes to itself for every input symbol is called as dead state. For example देखेंगे Q zero A Q one, और ये फाइनल स्टेट है, और ये ए कॉमा बी। इसके बाद इसमें मैंने डेड स्टेट जोड़ा, बी का ट्रांजिशन क्यू टू नाम का, ये कई बार क्यू टू नाम दे सकते हैं, कई बार इसको डी नाम दे देते हैं।
A comma B. ये भी अपने आप में पूरा होना चाहिए क्योंकि ये कंप्लीट सिस्टम होता है। मतलब जो डेड स्टेट होती है वो जो भी इनपुट सिंबल होती है उसका लूप आपको लगाना है दोनों को लगा के, ठीक। अब प्रश्न ये उठता है सर हम कैसे पहचानेंगे क्वेश्चन में कि डेड स्टेट कौन सी है? तो डेड स्टेट की पहचान ऐसी है, एक ऐसी स्टेट जो नॉन फाइनल होती है, dead state always non final होती है। एक ऐसी स्टेट जो नॉन फाइनल है जिसमें जाने के बाद वापस लौटने का कोई रास्ता नहीं है। मतलब अगर कोई इनपुट इधर आएगा तो सीधा इस पे ग्राउंड हो जाएगा, मतलब वो फाइनल स्टेट पे खत्म नहीं होगा। कहां खत्म होगा? नॉन फाइनल स्टेट पे। और अगर कोई स्ट्रिंग नॉन फाइनल स्टेट पे एंड होती है तो वो लैंग्वेज एक्सेप्ट नहीं होता है, ठीक है, गॉट it. Now तो मतलब आप डेड स्टेट पहचान सकते हैं। और डेड स्टेट को, डेड स्टेट को भी अपन क्या करते हैं, डेड स्टेट में भी अपन लूप लगाते हैं। जितने भी इनपुट होंगे, अगर मान लीजिए ए बी सी होते तो ए बी सी का लूप लगता, जीरो वन टू होते तो जीरो वन टू का लगता। जो भी आप इनपुट लेंगे उस डेड स्टेट में आपको इनपुट डालना होगा। नाउ अब इस लैंग्वेज के बारे में बात करते हैं और फिर देखते हैं डेड स्टेट रिमूव करने के बाद क्या प्रभाव पड़ता है। तो इसके लैंग्वेज की बात करें तो आप देख रहे होंगे स्टार्ट विथ ए दिख रहा है आपको, क्या दिख रहा है? स्टार्ट विथ ए, उसके बाद कुछ भी रहा है, उसके बाद कुछ भी रहा है, मतलब कितने भी ए हो कितने भी बी ले लें तो इसकी लैंग्वेज क्या हो जाएगी, A X. Got it. Now अब हम इसको रिमूव करके देखते हैं और फिर देखते हैं क्या प्रभाव पड़ता है। Q zero A and Q one A comma B. अगर मैं लैंग्वेज की बात करूं तो लैंग्वेज अभी भी ए एक्स है, मतलब स्टार्ट विथ ए ही की लैंग्वेज है, लैंग्वेज पे कोई प्रभाव नहीं आया, लेकिन अब स्ट्रक्चर पे प्रभाव आया। क्या स्ट्रक्चर पे प्रभाव आया? आपने अभी प्रीवियस नोट में पढ़ा था डीएफए की क्या डेफिनेशन थी, जितने भी इनपुट सिंबल होते हैं उनका हर स्टेट से ट्रांजिशन होना चाहिए। यहां पे किसका ट्रांजिशन नहीं है? बी का ट्रांजिशन नहीं है क्यू जीरो से। इसका मतलब क्या हुआ, ये इनकम्प्लीट सिस्टम हो गया। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आप डीएफए से डेड स्टेट हटा देते हैं, रिमूव कर देते हैं, तो लैंग्वेज पे तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बट स्ट्रक्चर पे प्रभाव पड़ेगा। स्ट्रक्चर अब क्या बन गई, ये अब एनएफए बन गया, non deterministic finite automata. This is not a DFA. Got it? Now यही पॉइंट आप नोट में देखेंगे, dead state always non final state, always non final होती है। दूसरा point, dead state is optional, ये ऑप्शनल भी होती है। ऑप्शनल का मतलब ये है कि रखना चाहिए तो रखिए, नहीं रखना है तो मत रखिए। अगर आपने नहीं रखा तो आपका फिर वो डीएफए नहीं कहलाएगा, वो एनएफए कहलाएगा। Okay, on the removal of dead state there won't be any change in the language.
But there is change in the structure of the system, that is if we remove dead state from DFA then the resulting system is NFA, but except same language. Got it? Now तो मुझे पूरा यकीन है कि अब आपको डेड स्टेट क्लियर हो चुका होगा। डेड स्टेट को बहुत अच्छे से क्लियर रखिएगा। डेड स्टेट को जब भी कभी मिनिमल डीएफए बनाएंगे और डेड स्टेट अगर आ रही है तो उसको अगर उसमें पूछते हैं टोटल नंबर ऑफ स्टेट बताओ तो उसको काउंट करना है, डेड स्टेट को रिमूव नहीं करना है। अगर आपने डेड स्टेट को रिमूव कर दिया तो रिजल्टिंग सिस्टम एनएफए हो जाता है, फिर वो डीएफए नहीं कहलाएगा, तो मिनिमल डीएफए कहां बोल पाओगे आप। ओके, now अब हम नेक्स्ट डिफिनीशन देखेंगे इक्वल स्टेट की। Equal state, two state P comma Q are said to be equal if and only if delta P comma X equals to delta Q comma X for all X belongs to sigma star. That is both delta P comma X and Q comma X goes to final or non-final for every X belongs to sigma star. Okay, अब हम इसको चेक करके देखते हैं। थोड़ा सा हो सकता है इसकी डेफिनेशन आप, डेफिनेशन आपको समझ में ना आया हो, लेकिन अभी जब हम इसको करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे हम ये देखेंगे, यहाँ पे Q0 और मैं Q2 को इक्वल स्टेट बताता हूँ। इक्वल स्टेट के लिए मैं पहले भी आपको अभी मिनिमाइजेशन जो सिखाया था वो इक्वल स्टेट फाइंड करने के लिए ही है, इसलिए आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है। जब कभी आपको डीएफए को मिनिमाइज करना होगा तो आपको इक्वल स्टेट छांटने के लिए जो एल्गोरिथम हमने प्रीवियस वीडियो में देखा है उसको आपको कर, याद रखना है ना। फिर भी यहाँ पे जो वे वर्डिंग्स लिखी है इसको एक बार चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले Q0 में, Q0 में मैंने ए बी स्ट्रिंग लिया और मैं ये बोल रहा हूं कि Q0 और Q2 equal है। क्यों ऐसा बोल रहा हूं? क्योंकि या तो फाइनल फाइनल स्टेट पे इक्वल, इक्वल हो सकता है या तो नॉन फाइनल नॉन फाइनल पे। तो यहाँ पे एक सिंगल फाइनल स्टेट है तो इस पे तो जरूर, इस पे तो Q0 Q2 equal हो ही नहीं सकता है क्योंकि ये अलग सेट में आएगा। जब अपन मिनिमाइजेशन करते हैं तो क्या करते हैं, पाई जीरो में क्या करते हैं, पहला स्टेप यही करते हैं कि फाइनल फाइनल अलग, नॉन फाइनल नॉन फाइनल अलग। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर इक्वल हो सकता है तो नॉन फाइनल नॉन फाइनल में इक्वल हो सकता है या फाइनल फाइनल में इक्वल हो सकता है। गॉट it? Now तो Q0 में A B and Q2 में ए बी, इसको चेक करते हैं। डेल्टा जो आपका ट्रांजिशन है इक्वल्स टू Q0 में A आने पे Q1 और B आने पे Q2, मतलब कहां पे जा रहे हो, non final state. NFS का मतलब यहां पे है नॉन फाइनल स्टेट पे एंड हो रहा है Q2 पे। अगर Q2 में ए बी आया तो A देने पे Q1 पे गए और B देने पे कहां जा रहे हो आप, Q2 पे, तो ये नॉन फाइनल स्टेट है। ओके, मतलब इसका मतलब ये हुआ कि सेम स्ट्रिंग कहाँ एंड हो रही है, non final non final state पे एंड हो रही है। नाउ एक और देख, देखते हैं लेक एग्जांपल, Q0 में बी ए ए आने पे, सेम Q2 में बी ए ए आने पे, Q0 में B A A, B आने पे क्यू जीरो में ही रहेंगे, क्यू जीरो में बी आने पे क्यू जीरो में ही रहेंगे, ए आने पे क्यू वन में आ जाएंगे और फिर ए आने पे क्यू वन पे ख़त्म हो जाएंगे। तो कौन सी state I? Q one, final state. Q one कौन सी है? Final state. Now Q two, B आने पे क्यू टू, ए आने पे क्यू वन और वापस से ए आने पे फिर से क्यू वन, ये भी फाइनल स्टेट। तो यही तो बताया है डेफिनेशन में, फाइनल और non final. For every string X belongs to sigma star. यहाँ जो अपन एक्स ले रहे हैं ये, ये एक्स है आपका, क्या है? एक्स। ये किसको बिलोंग कर रहा है? सिग्मा स्टार को। Got it. Now अगर मैं इसकी लैंग्वेज की बात करूं, इसकी लैंग्वेज है L equals to, end with, end with A, मतलब स्टार्ट बी से भी हो सकता है और एंड विथ ए से होगा, मतलब ये इसकी लैंग्वेज है। तो अगर मैं इक्वल स्टेट रिमूव करके बनाऊंगा Q zero B A and Q one A, got it. Now इसका, अ, जो बी वाला सिंबल होगा, क्योंकि बी क्यू टू में गया है तो क्यू जीरो क्यू टू तो इक्वल है, तो बी किधर आ जाएगा? इधर, ठीक। नाउ अगर आपको इसमें थोड़ा सा भी डाउट हो तो मैं आपको पहले ही बता दूं, आपको इक्वल स्टेट को मिनिमाइज करना, कैसे इक्वल स्टेट फाइंड करेंगे, इसके लिए मैंने आपको स्टेट इक्विवेलेंस मेथड बता के रखी है। इसीलिए बता के रखी है कि आपको इक्वल स्टेट पहचानने में प्रॉब्लम ना जाए, आइडेंटिफाई करने में प्रॉब्लम बिल्कुल ना जाए। नाउ इस पे अगर नोट की बात करें, on the removal of equal state no change in the structure as well as language of F A. ना ही स्ट्रक्चर पे चेंज आएगा, अभी भी ये कंप्लीट सिस्टम है, देखिए ये अभी भी कंप्लीट सिस्टम है और लैंग्वेज भी अभी भी इसकी क्या है, L equals to end with A ही है, ठीक। That is if we remove equal state from F A then resulting system is also complete and accept the same language. तो इसी ये जो पॉइंट थे, इनकी पॉइंट को थोड़ा सा एक बार और समराइज कर लेते हैं कि कैसे होता है। नाउ नोट का पॉइंट है ये। अब आपकी यहाँ से नोट शुरू होगी, करीब नौ, नौ, नाइन नोट होंगी अप्रॉक्सीमेट। तो नोट का पहला पॉइंट आप लोग देखिए, फर्स्ट पॉइंट नोट का, <coughs> एन एफ ए।
ठीक, अगर मैं DFA की बात करूं तो DFA के अंदर लैंग्वेज है, ठीक, डेड स्टेट भी है, शॉर्ट फॉर्म में लिखते जा रहा हूं, डेड स्टेट भी है, ठीक, अनरिचेबल स्टेट भी है और इक्वल स्टेट भी है। क्लियर है? अगर मैं इन सबको रिमूव कर दूं, किसको, डेड स्टेट, अनरिचेबल स्टेट और इक्वल स्टेट, ठीक, सबको डिलीट कर दूं, ठीक, अगर किसको किसको डिलीट कर दिया, डेड स्टेट, अनरिचेबल स्टेट और इक्वल स्टेट को डिलीट कर दिया, तो सिर्फ क्या बचेगा, एल, और वो रिजल्टिंग सिस्टम क्या हो जाएगा आपका, NFA। Got it? Now अगर इसमें से मैंने डिलीट किया, क्या डिलीट किया, unreachable state and equal state, तो इसके पास क्या बचेगा, लैंग्वेज, जो आपकी लैंग्वेज है, और डेड स्टेट बचेगा। तो ये कहलाएगा आपका मिनिमल DFA। क्या कहलाएगा आपका, मिनिमल DFA। इसको आप बोलेंगे कि ये मिनिमल DFA है। इसी में the FA is free from unreachable state and equal state is called as minimal FA या मिनिमल DFA। एक बात और ध्यान रखिएगा, DFA need not be contain the final state. ये पॉइंट जरूर ध्यान रखिएगा, कोई जरूरी नहीं है कि वो फाइनल स्टेट कंटेन करे, ठीक है। नाउ नोट का सेकंड पॉइंट देखेंगे, ठीक, नोट का सेकंड पॉइंट है the FA where all the state is non final. The FA where all the state is non final except empty language phi. ठीक, तो कैसे, मान लीजिए कोई भी स्टेट ले लीजिए, जैसे ये मैं क्यू जीरो ले लूँ, यही सिंपल सा, और ए कॉमा बी दिया, तो ये फाइनल स्टेट है नहीं, तो इसकी लैंग्वेज क्या होगी, एल इक्वल्स टू फाई लेगा, ये क्या लेगा, फाई लेगा। नाउ नोट का नेक्स्ट पॉइंट है, the DFA accept empty string if and only if initial state is final state. अगर इनिशियल स्टेट फाइनल स्टेट है, मैं पहले ही बता चुका हूं, अगर इनिशियल स्टेट फाइनल स्टेट है तो आपका DFA या NFA क्या लेता था, एम्प्टी स्ट्रिंग लेता था। कहने का मतलब ये है, जैसे आपने ये लिया और इसके ऊपर या कुछ नहीं भी लगाया तो ये सिर्फ, ये मशीन सिर्फ क्या लेगी, एल इक्वल्स टू अपसाइलॉन लेगी। ठीक, मान लीजिएगा आपने कोई और मशीन बनाई और ये फाइनल स्टेट बनाया, एक ही इनपुट सिंबल है, मान लीजिए सिंगल ए, और ये भी फाइनल है, तो इस मशीन की लैंग्वेज क्या हो जाएगी, ए कॉमा अपसलॉन। ये आपका दूसरा, तीसरा नोट भी क्लियर हो गया। The DFA accept empty string if and only if initial state is final state. अगर इनिशियल स्टेट फाइनल स्टेट है तभी ये एम्प्टी स्ट्रिंग लेगा। नाउ नोट के नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं।
नोट के नेक्स्ट पॉइंट की तरफ आप लोग नज़र डाल दीजिए। नोट का नेक्स्ट पॉइंट है the F A where all the final state unreachable except empty language phi. मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे ऐसे देखना चाहेंगे इसको कि जितनी भी हैं स्टेट, जैसे क्यू जीरो, ये इनिशियल स्टेट है, इसके ऊपर ए कॉमा बी का लूप लगा है मान लीजिए, और इधर से आपने क्यू वन बनाया, ये फाइनल स्टेट है, इस पे बी है, इस पे ए है, ये एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे जो फाइनल स्टेट है वो क्या है, अनरीचेबल स्टेट है। तो अभी भी लैंग्वेज क्या होगी, फाई। गॉट इट, क्योंकि आप उस फाइनल स्टेट तक पहुंच ही नहीं पाएंगे। ओके, नाउ नोट का नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, the F A where all the state is final state except universal language sigma star, except universal language sigma star. तो इस, इसका एग्जाम्पल देखिए, क्यू जीरो और यही फाइनल स्टेट है, ए कॉमा बी। तो इसका मतलब क्या हुआ, ए और बी से बनने वाली सारी स्ट्रिंग, मतलब L equals to sigma star लेगा। और दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं इसी पे, second example Q zero final, ठीक, आप इस पे ए का लूप दे दें, इस पे बी, और इसके बाद एक क्यू वन स्टेट बनाइए, इसके ऊपर भी ए और बी। तो इसमें भी सेम फंडा, ए और बी से बनने वाली सारी स्ट्रिंग लेगा इंक्लूडिंग एप्सिलॉन, तो इसकी भी लैंग्वेज क्या होगी, सिग्मा स्टार। अगर आपके डीएफए में कभी भी सारी स्टेट फाइनल स्टेट हो जाए तो उसकी लैंग्वेज क्या हो जाएगी, L equal to sigma star हो जाएगी। ये पॉइंट नोट कर, ये नोट का पॉइंट रिमेंबर रखना है आपको, ठीक। Now next point, F A where all the non final state is unreachable except universal language sigma star. Same उल्टा है प्रीवियस का, इसी का उल्टा मान लीजिए। अगर मान लीजिए मैंने क्यू जीरो किया और ये आपकी फाइनल स्टेट है और ये ए कॉमा बी और ये नॉन फाइनल है क्यू वन बी ए, ठीक, तो क्या होगा, ये कौन सी लैंग्वेज लेगा, अभी भी एल इक्वल टू क्या लेगा, sigma star. Got it. Now तो नोट के कितने पॉइंट क्लियर हो गए आपके, छह। Where F A where all the non final state is unreachable except universal language sigma star के बारे में बात कर ही चुके हैं, मतलब where non final state unreachable है यहाँ पे, ठीक, जस्ट उल्टा था। नाउ नोट का नेक्स्ट पॉइंट है, नोट, नोट का नेक्स्ट पॉइंट सेवेंथ है। सेवेंथ थोड़ा सा काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आपको रिमेंबर रखना है। सेवेंथ, एट्थ और नाइन्थ, ये जो अगले नोट आएंगे ये बहुत इंपॉर्टेंट है। गेट में इनमें से एक पे क्वेश्चन पहले पूछा जा चुका है, आईआईटी बॉम्बे GATE 2013 में पूछे थे, ठीक, इसलिए थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, कई बार बच्चों को इनमें कंफ्यूजन होता है। तो इन ये तीन पॉइंट आपको स्पेशली मार्क करना है, ठीक। नाउ नेक्स्ट पॉइंट है seventh, a regular language can be accepted by more than one DFA. A regular language can be accepted by more than one DFA.
More than one DFA but accepted by only one minimal DFA. इसका मतलब ये हो गया कि number of DFA constructed by regular language infinite. कई तरीकों से बनाया जा सकता है डीएफए रेगुलर लैंग्वेज। कोई एक रेगुलर लैंग्वेज दी है तो उसके लिए कई तरीके से डीएफए डिजाइन किया जा सकता है, but number of minimal DFA, number of minimal DFA हमेशा एक तरीके से ही बनाया जा सकता है, सिंगल, क्योंकि number of minimal DFA unique होता है। क्या होता है? यूनिक होता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट नोट का पॉइंट है eighth number, number of state in minimal FA to accept universal language sigma star. तो कितने, कितनी स्टेट का बनता है ये? सिंगल एक स्टेट का बनता है। जैसे आपने लैंग्वेज इनपुट सिंबल दिया ए कॉमा बी, तो कितने में बनेगा ये? L equals to sigma star, एक स्टेट में बनेगा। कहने का मतलब ये हुआ कि number of state in minimal F A to accept in universal language, universal language के लिए अगर आप मिनिमल डी एफ ए बनाते हैं तो कितनी स्टेट में बनेगा? एक स्टेट में बनेगा। नाउ नाइन्थ पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा बच्चे इस पे कंफ्यूज भी होते हैं, लेकिन आपको नहीं होना, इसको आपको याद रखना है। नौवां पॉइंट है number of state in minimal F A to accept the empty language, empty language phi, empty language phi. तो एम्प्टी लैंग्वेज फाई के लिए क्या होगा आपका? एक स्टेट ये बनेगी, एक स्टेट ये बनेगी। ध्यान रखिएगा, कई बार बच्चे बोलते हैं सर एक ही स्टेट में बनाइए ना, ये, ये भी तो कर रहा है। नहीं, ध्यान रखेंगे, अगर कभी एम्प्टी लैंग्वेज के बनाने के लिए आए, एम्प्टी लैंग्वेज मतलब फाई के लिए स्पेशली पूछे, तो नंबर ऑफ दो स्टेट लगेंगी, मतलब L equal to phi equal to ये वाला ब्रैकेट कितनी मिनिमम स्टेट में बनेगा? ये टू स्टेट में बनेगा मिनिमम। ध्यान रखिए, कई बार स्टूडेंट इस पे बोलते हैं सर एक स्टेट में बन जाएगा, लेकिन अगर आपके पास पहले से बना बनाया डीएफए दिया हुआ है, पहले से बना बनाया डीएफए दिया हुआ है और वो पूछे कि ये क्या एक्सेप्ट करेगा, तो वो फाई एक्सेप्ट करेगा। लेकिन अगर स्पेशली फाई के लिए पूछा जाए कि क्या पूछा जाए, number of state in minimal F A to accept the empty language phi, अगर ये स्पेसिफाई करके रखा है और पूछे कि ये कितने स्टेट में बनेगा, तो आप क्या बोलेंगे? दो स्टेट में बनेगा, वो दो स्टेट ये है। इसका रूल ये है कि एक इसमें नॉन फाइनल स्टेट लेते हैं और एक फाइनल स्टेट लेते हैं। Got it? ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर याद रखिएगा, क्योंकि ये GATE 2013 में मतलब आ चुका है गेट में, ये आईआईटी बॉम्बे ने इस पे क्वेश्चन किया था, ध्यान रखेंगे, ठीक। नाउ नेक्स्ट पॉइंट है आपका, नेक्स्ट थ्योरी है, और उसके बाद हमारा कंस्ट्रक्शन शुरू होगा, process of construction of FA. Okay, मतलब डीएफए का कंस्ट्रक्शन थोड़ा सा पढ़ लेते हैं तीन पॉइंट में, और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो से अपन कंस्ट्रक्शन ऑफ डीएफए स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले फाइनाइट लैंग्वेज के लिए डीएफए बनाना सीखेंगे, फिर इनफाइनाइट लैंग्वेज के लिए सीखेंगे। यहां से आपका बेसिक पार्ट पूरा एंड हो जाएगा। Now process of construction of DFA देखिए, पहला point, DFA is a complete system response for both valid also invalid input.
ठीक, सेकंड पॉइंट देखिए, DFA is constructed for entire universal set sigma star and sigma star are contain both valid as well as invalid input. ये दोनों पॉइंट लगभग सेम है। थर्ड पॉइंट देखेंगे, for every input string x F A goes to final if x is valid. अगर x वैलिड है तो फाइनल स्टेट में जाएगा, and F A goes to non final state if x is a invalid. Got it? यहां पे प्रोसेस ऑफ कंस्ट्रक्शन जो DFA है वो जब हम क्वेश्चन करेंगे तो ये पॉइंट, तीनों पॉइंट आपको और क्लियर होंगे। नेक्स्ट वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे कंस्ट्रक्शन ऑफ फाइनाइट, मतलब फाइनाइट, फाइनाइट रेगुलर लैंग्वेज के लिए DFA बनाना और उसके बाद इनफाइनाइट लैंग्वेज के लिए DFA बनाना सीखेंगे। अब यहां से आपका मेन पार्ट, मतलब सीखने, मतलब जो हम लोग, हम लोग इतने दिनों से प्रैक्टिस कर रहे थे, इतने सारे वीडियो ने, आ, आ, वीडियो में आपने देखा है, अब ये सारी थ्योरी का यूज यहां होगा। Got it? Okay.